नमस्कार दोस्तों, कोरोना के पेंडेमिक ने बहुत ही तेज़ी से हमारे देश यानी भारत को बहुत ही तोड़ा है, खास करके स्वास्थ्य सेवाओं में और दूसरा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में। अगर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की बात किया जाए तो हमारे पड़ोसी मुल्क यानी बांग्लादेश और वियतनाम पीछे छोड़ दिया है भारत को। इस इसे कैसे कह सकते हैं कि कुछ दिन पहले बांग्लादेश में एक मैगजीन छपी थी और उसके मुताबिक भारत की जो पर कैपिटा इनकम है यानी पर व्यक्ति आय है वो बांग्लादेश से कम है। आखिर कैसे हुआ ये प्रॉब्लम आर्थिक स्थिति का और कैसे इसको सुधारा जा सकता है, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। बांग्लादेश और वियतनाम 2014 में अपना घरेलू उत्पाद बनाना शुरू किए थे, यानी जीडीपी जिसे हम लोग बोलते हैं, घरेलू मैन्युफैक्चर यूनिट बैठा करके अपना घरेलू सामान बनाना शुरू किए थे। लेकिन उस समय चीन अपने जिस पोजीशन पर अपने घरेलू उत्पाद को निर्माण कर रहा था वो उसी पोजीशन पर रहा। उसके बाद देखा गया कि इंडिया का जितना भी ग्रोथ रेट था उस समय जीडीपी के हिसाब से वो 16% से घट करके 13% पे आ गया। और बांग्लादेश का सबसे ज़्यादा सक्सेस का राज रहा टेक्सटाइल यूनिट, यानी टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरिंग से ज़्यादा ही सामान सेल किए गए और एक्सपोर्ट किए गए। पिछले दो दशकों में भारत को उभरती हुई आर्थिक शक्ति के रूप में दुनिया भर में पहचान मिला। भारत को साउथ कोरिया और चीन जैसे विकल्प के रूप में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में देखा जाने लगा। लेकिन 2014 में बीजेपी के सत्ता में आने के बाद पीएम मोदी ने भारत के क्षमताओं पर भरोसा दिलाते रहे। पीएम मोदी के अनुसार startup India, stand up India, make in India के तहत इन सभी का एक ही मकसद था कि देश को मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में बढ़ावा देकर के अपने अपने प्रोडक्ट को पूरे ही दुनिया में छाप छोड़ना, और लेकिन यह पूरे तरीके से अभी तक नाकामयाब रही है। पिछले साल जब कोरोना हर एक इंडस्ट्रियल एरिया पर बहुत ही ज़्यादा ही प्रभावित किया है और उसी में पीएम मोदी को एक अवसर दिखा जिसको आत्मनिर्भर भारत के नाम से जाना जाने लगा। अब इस सेक्टर को इस तरह से देखा जाने लगा क्योंकि इस पे सबसे ज़्यादा पीएम मोदी का भरोसा रहा कि फिर से इस स्टार्टअप को स्टार्टअप किया जाए। उसी में एक स्टार्टअप इंडिया का नाम दिया गया, स्टार्टअप फॉर वर्ल्ड नाम दिया गया और उसी में सबसे ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट पर ध्यान देने जाने लगा। लेकिन पिछले साल के तेल आंकड़े जिसमें मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में जितने भी तेल को रिफाइन किया गया उसके मुताबिक यह पता चला कि जितने भी अभी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वो बहुत ही धीमा काम कर रहा है और इसी वजह से इस, इस साल बहुत ही ज़्यादा किरोसिन तेल और जितने भी पेट्रोलियम हैं या फिर कच्चे ऑयल हैं, यहाँ से सरसों तेल बहुत ही ज़्यादा महंगे हुए हैं क्योंकि पिछले साल ही बहुत ज़्यादा जितने भी कंपनी थे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का, अभी तक वो धीमा ही है, बंद है, बहुत ही कम यानी 50% के लेबर के साथ कंपनी को ऑन करना है और उसमें बहुत ज़्यादा रूल और रेगुलेशन को फॉलो करना है, जिसके वजह से अभी यह महंगाई अभी तेज़ी से आर्थिक स्थिति के रूप में बढ़ते चला जा रहा है। कैपिटल वाला ग्लोबल रिसर्च के अनुसार आर्थिक स्थिति पे पिछले साल भारत ने बहुत ही समस्या को तेज़ी से तरक्की की है। यानी देखा जाए तो पिछले साल खरीद क्षमताओं में भारत सबसे ज़्यादा तीसरे स्थान पर है। यानी हम पिछले साल बहुत ही ज़्यादा खरीदे, यानी इंपोर्ट ज़्यादा किए हैं, एक्सपोर्ट नहीं किए हैं। और इससे पहले चीन और अमेरिका ही है। भारत और वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के अनुसार ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में पिछले साल तिरसठवें स्थान पर था और वहीं ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में चार पायदान की छलांग लगा करके अड़तालीसवें नंबर पर आ गई थी। वहीं दूसरी ओर दुनिया का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 107 देशों में उस अपना देश का पोजीशन चौरानवे स्थान पर था। वहीं दूसरी ओर देखा जाए तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2020 में एक सौ इक्यासी देशों में भारत का स्थान 131वां था। इस रिपोर्ट के अनुसार यह पता चलता है कि 35% से ज़्यादा ऐसे बच्चे हैं जो अभी भूखमरी और कुपोषण से पीड़ित हैं। इसी तरह 2019-20 में हुए पांचवें नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के अनुसार पता यह चलता है कि पिछले पाँच सालों में कुपोषण का शिकार बच्चों में बहुत ही तेज़ी से भी ग्रो किया है। और ख़ास बात यह है कि यह आंकड़ा 2020 के पहले थे, यानी कोरोना काल के पहले थे। कोरोना काल में और भी यह आंकड़ा बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ चुकी होगी। हमें अब छोटे और बड़े हर प्रभाव को सोचना होगा। अगर इसी को किसी अदर देश में देखा जाए तो जैसे न्यूजीलैंड, फिनलैंड और ताइवान जैसे शहरों में उन सभी ने इन सब सेक्टरों पे सोच करके एक अच्छे नीति तैयार करते हैं और उस पर अर्थव्यवस्था के अनुसार उस पर काम किया जाता है। गांव के लोगों को शिकार बनाते हुए कोरोना ने उसके साथ साथ उत्तर भारत की नदियों में बहते हुए लाशों ने बहुत ही ज़्यादा प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दिया है भारत के स्वास्थ्य सेवाओं पर। दुनिया भर के लोगों ने सवाल उठाया है कि जो लोग अपने नागरिक को सेवा नहीं कर सकते, जो देश अपने नागरिक को सेवा नहीं कर सकता, वो आर्थिक रूप से फ्री होने के बारे में सपने देख रहा है। क्या वो सच है? क्या उसे यह देखना चाहिए? भारत के कुछ लोगों का कहना यह है कि भारत के अर्थव्यवस्था के अनुसार भारत के लोगों को सम्मान भरी और स्वास्थ्य भरी जिंदगी देने की बात की जानी चाहिए, न कि पाँच trillion अर्थव्यवस्थाओं को महत्वाकांक्षाओं को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस देना चाहिए। और इस पर सबसे ज़्यादा बैठ करके लोगों को विचार करना चाहिए कि आने वाले समय में हमें किस तरह से नई आर्थिक अर्थव्यवस्था को लेकर के योजना बनाना चाहिए ताकि हर एक लोगों को अच्छे से ग्रोथ मिल सके।
एक मज़ेदार बात यह है कि ऐसा देखा गया है कि जिन देशों ने अपने सामाजिक स्थिति पे सुधार किया है वहाँ के देश के आर्थिक व्यवस्था अपने आप सुधार आया है। सरकार के सामाजिक सुरक्षा के अनुसार स्वास्थ्य, शिक्षा और पोषण ये भारत सरकार के द्वारा सुनिश्चित किए जा सकते हैं। जब तक कि सरकारी नीतियाँ जैसे गवर्नमेंट जॉब और एंटरप्रेन्योर जैसे हमारे देश में उन लोगों को अच्छे से नॉलेज न मिल करके कुछ अपना क्रिएटिविटी ना कर सके या हमारे देश में मैन्युफैक्चरिंग यूनिट तब तक ना बढ़ सके, तब तक हमारे सरकार को ही सुनिश्चित करना होगा, तब जा कर के हमारे आर्थिक स्थिति में ग्रो आएगी। लुमिनस कंपनी के को फाउंडर ये बताते हैं कि हम जिस स्थिति से भी गुजर रहे हैं, कोरोना काल ने बहुत कुछ हमें सिखाया है। कोरोना ख़त्म होने के साथ साथ हमें पानी, हवा और हमारे स्वास्थ्य पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है और इसमें बहुत ही अपॉर्चुनिटी लोगों को दिया गया है और बहुत से लोगों के लिए कोरोना अभिशाप साबित हुआ है तो किसी के लिए वरदान साबित हुआ है। हर देश के हिसाब से अलग अलग आर्थिक व्यवस्थाएं होती है। कुछ देशों में देखा गया कि कोरोना बहुत ही जल्दी रिकवर होने लगा क्योंकि वहाँ के मेडिकल सुविधाएं अच्छी थी, इस वजह से रिकवर होने लगा। और वहाँ यह भी देखा गया कि जनसंख्या बहुत कम ही थी, इसलिए वहाँ रिकवरी रेट ज़्यादा था। लेकिन अगर भारत की बात किया जाए तो भारत एक ऐसा सबसे ज़्यादा दूसरे स्थान पे है जो कि जनसंख्या सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करता है और यहाँ के मेडिकल सुविधाएं जो है वो उतनी अच्छी नहीं है। कुछ ही समय पहले देखें कि ऑक्सीजन की कमी होने लगी, हमारे यहाँ अभी दवा की कमी होने लग गई और उसी में लोगों ने अपना काला बाजारी शुरू कर दिया। अब पाँच हज़ार का ऑक्सीजन सिलेंडर सत्तर हज़ार में बेचने लगा। अब कुछ समय ने किसी जगह पर वैक्सीन को सप्लाई करने लगे, तो यहाँ पे करप्शन ज़्यादा है, इस वजह से रिकवर होने में भी बहुत ज़्यादा समय लगा। कोरोना काल ने हमें वहाँ चोट पहुँचाई है जहाँ पे हमारे सबसे ज़्यादा कमज़ोर क्षेत्र थे, यानी वो सबसे ज़्यादा कमज़ोर क्षेत्र हमारे इंडिया का है और वो है मेडिकल सेक्टर। मेडिकल सेक्टर के अलावा बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहाँ से लोगों ने अनएम्प्लॉयड हो गए, यानी तब से ही आर्थिक स्थिति और भी ज़्यादा कंडीशन ख़राब होने लगा देश का, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा ऑप्शन नहीं होता है कि लोग जाकर के कंपनी को रन कर सकें। बहुत सारा कंपनी शुरू हुई, वो भी बंद हो गया, बहुत सारा लोग उसमें काम करते थे वो बेरोजगार हो गए और वो बेरोजगार लोग अभी तक एक जॉब ही नहीं ढूंढ पाए। तो हम जैसे लोग यंग कैसे किसी कंपनी में या किसी भी जॉब को अपने आप गेन कर सकते हैं। तो अभी ये कोरोना के काल से बहुत ही ज़्यादा देश अभी प्रॉब्लम में सर्वाइव कर रहा है और देखा जाए तो पिछले कुछ आंकड़ों के अनुसार पता चला है ये है कि हमारे देश इंडिया सबसे कम इन्वेस्टमेंट अगर कहीं किया है तो वो है मेडिकल सेक्टर। एक रिपोर्ट के अनुसार यह पता चला कि भारत जितने भी जीडीपी में इन्वेस्ट करता है साढ़े तीन प्रतिशत मेडिकल सेक्टर में करता है। इतने कम परसेंटेज से हम मेडिकल यानी स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च करते हैं, इतने कम मेडिकल सेक्टर पर हम लोग खर्च करते हैं। इससे यह पता चलता है कि हम विकासशील देशों के साथ खड़े नहीं हो सकते हैं, विकसित देशों की तो बात ही बहुत दूर हो गई।
यह एक बहुत बड़ा सवाल का कारण बनता है कि यह तो वही सवाल हो गया कि जहाँ सबसे पहले अंडा या पहले मुर्गी आया। अब इन कम सेवाओं के साथ हम कैसे ग्रोथ कर सकते हैं, लेकिन हर किसी के माइंड में सबसे ज़्यादा ये क्लियर होना चाहिए कि बिना ग्रोथ का देश का आर्थिक स्थिति संभव नहीं है सुधरना। भारत की सबसे बड़ा सवाल यह आ रहा है कि हमें ग्रोथ चाहिए, लेकिन हमें ग्रोथ मिल नहीं रहा है। भारत को सबसे पहले यह समझना होगा कि हमें जिन जिन सेक्टर पर काम करना है सबसे पहले उनकी ढांचा तैयार करें और सभी तरीके से उसको रन कर सके। स्वास्थ्य के साथ साथ अन्य बहुत सारे ऐसे सेवाएं हैं जहां पे रन करना चाहिए। सरकार जो भी हो सत्ता में हो, वो अगले 10 से 15 सालों को टारगेट करे और अर्थव्यवस्था को रिमूव, गलत तरीके को बाहर निकाले और सही तरीके को इन कर करके ज़्यादा से ज़्यादा इकोनॉमी को ग्रो कर सके। भारत का वो दौर चल रहा है जो एक समय 20वीं शताब्दी में पहले अमेरिका का था, यानी अमेरिका ने सबसे पहले ये बनाया कि हम पहले रोड को बनाएंगे और रोड फिर हमें बनाएंगे, यानी रोड पहले अमेरिका, अमेरिका पहले रोड को बनाएगा फिर रोड अमेरिका को बनाएगा। वो सिचुएशन में चल रहा है। पूरी दुनिया ऐसा मानती है कि आर्थिक स्थिति को ठीक करना इतना आसान काम नहीं है। यह एक बहुत ही लंबी प्रोसेस है जिसे अर्थव्यवस्था को देश के साथ ठीक करना एक बहुत ही कठिन कार्य है। तो आइए जानते हैं ऐसे छह कारणों को जिसे हमारे देश को आर्थिक स्थिति में ठीक करेगा और हमें लोगों को बहुत ही तेज़ी से ग्रो मिलेगी हर एक सेक्टर में। पहला, हमें मिल रहे लगातार ग्रोथ रेट को स्थिर रखना होगा और दूसरा, हमें ग्लोबलाइजेशन की प्रक्रिया में भाग लेना होगा और यहाँ से खास पदार्थों को एक्सपोर्ट करना होगा, यानी निर्यात करना होगा भारत से अन्य देशों में। और तीसरा, निवेशकों को भारत में एक अच्छा माहौल देना चाहिए बिजनेस सेक्टर में, जहाँ पे वो निवेश करने के लिए अट्रैक्ट हो। और चौथा, यह सुनिश्चित करना होगा कि हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं जितनी भी है वो सही से काम करे और लोगों को सम्मान करना चाहिए। और पांचवा, गरीबों के भलाई के लिए हमें मजबूत और सकारात्मक ढंग से योजनाएं बनानी चाहिए। जनधन योजना और आयुष योजना उन्हीं में से एक योजना है जो गरीबों के लिए एक वरदान साबित हुई है। उनके अकाउंट में कुछ कुछ अमाउंट जाते रहते हैं प्रधानमंत्री के द्वारा, तो उनसे कुछ रिलैक्सेशन मिलता है उन लोगों को सर्वाइव करने में। और छठा, हमें दुनिया के साथ एक अच्छे रिलेशनशिप बिल्ड करने होंगे और हमारे पड़ोसियों को उनको सम्मान देना चाहिए कि ताकि वो हमारे इंडिया में इन्वेस्ट कर सके। और वैसे भी हमने डब्ल्यूटीओ में अर्थव्यवस्था के बढ़ते रिकॉर्ड के अनुसार हमें सम्मान प्राप्त किया है और उसको कायम करने रखने के लिए हमें उसे आगे बढ़ाना होगा ताकि हमारे देश के साथ साथ हर एक नागरिक को विकास मिल सके। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो को बहुत अच्छे से समझ गए हों कि हमारे देश के साथ साथ किस किस प्रॉब्लम्स के साथ जुड़ रहा है और इसे कैसे रिलैक्स किया जा सकता है और कैसे देश को ग्रो मिल सकता है इन छः पॉइंट के मदद से।
अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा कि आपका क्या सुझाव है कि देश को कैसे और अच्छे तरीके से रन किया जा सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।